जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BA Semester Wala में। दोस्तों आज के इस क्लास के माध्यम से आप सभी लोग देखने वाले हैं BA second year 3rd semester का education यानी shikshashastra। ठीक है, shikshashastra में आपके पेपर का नाम है philosophical, sociological, political, economic perspective of education, शिक्षा का दार्शनिक, सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक परिप्रेक्ष्य। ठीक है, न्यू बैच आप लोगों का स्टार्ट हो गया है एग्जाम 2024 के लिए, एग्जाम 2025 के लिए, और ये जो क्लास है 2026-2027 एग्जाम के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं, इसमें मैं आपको कुछ बता देता हूँ। चले ध्यान रखेंगे, यहाँ पर ये जो दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय है, यहाँ पर आपके shikshashastra यानी जो education है उसका दो पेपर आपको देना पड़ता है। जैसे आपका 8 यूनिट है, ठीक है, 8 यूनिट में सारे यूनिवर्सिटी में आपके 8 यूनिट के एग्जाम होते हैं, लेकिन जो दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय है इसमें 4-4 यूनिट आपके बट जाते हैं। ठीक है, 4 यूनिट के एक पेपर होगा और 4 यूनिट का एक पेपर होगा, यानी 2 पेपर होते हैं। ठीक है, 8 यूनिट आपका आप लोगों का भी रहता है। तो ध्यान रखेंगे जो दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय है इनका पेपर 2 है। ठीक है, यानी, अ, जो education है, उस shikshashastra है उसका पेपर कोड है edu 202। ठीक है, इसका मॉडल पेपर 1 है, क्लास बी 1 है। जल्द ही आप लोगों का एग्जाम भी स्टार्ट हो जाएगा नवंबर दिसंबर में। उसके पहले मैं आपको क्वेश्चन पेपर भी प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, चले इसमें जो बच्चे कंटिन्यू हमारे साथ जुड़े हैं उनको पता होगा कि ये टॉप 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपके इसमें नोट्स मिला करके होते हैं। ठीक है, और नोट्स बिल्कुल आपको फ्री में दिए जाते हैं Telegram Group में। ठीक है, Telegram Group JOIN कर लीजिएगा, वीडियो के ठीक नीचे आपको PDF मिलेगा, आराम से वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, आप लोगों का रिवीजन भी होता रहेगा और बिल्कुल फ्री में ये सारे नोट्स भी आपको मिल जाएंगे PDF में, एक भी पैसा आपको देना नहीं है। ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं, अब एग्जाम की बात करते हैं तो दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय है, राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी है, माँ शाकंभरी यूनिवर्सिटी है, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी, बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं, लगभग 40% ऐसे कॉलेज हैं जहां पर आपके ऑब्जेक्टिव एग्जाम होते हैं। और जो इस बार 60% ऐसे कॉलेज हैं जहां पर आपके लिखित एग्जाम होंगे। ठीक है, यानी ओड सेमेस्टर के फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर जो आप लोगों का एग्जाम हो रहा है इसका आप लोगों का लिखित होगा। ठीक है, बाकी सम सेमेस्टर का सारे कॉलेज में आपके ऑब्जेक्टिव होंगे। जैसे लिखित एग्जाम कहाँ होता है, जैसे वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी है, राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय है। ठीक है, और आपके, अ, इस बार महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में भी आपके लिखित एग्जाम होंगे। ठीक है, ध्यान रखेंगे आप सभी लोग। चले आगे बढ़ते हैं, आज के इस क्लास में हम लोग पहला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। देखिए शुरू से लगभग 10 प्रश्न ऐसे हैं जो बहुत ही कठिन हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे आप लोग।
चलिए, पहला प्रश्न आपका पूछा गया है, संपदा व्यवस्था में वह संस्था जहां किसी दास को उसके स्वामी द्वारा कोई धनराशि कुछ संपत्ति दी जाती है, दी जाती थी कहलाती है, तो ये पेकुलियम कहलाती है, ठीक है। ये ऑप्शन आपका राइट है। देखें संपदा व्यवस्था, ठीक है, संपदा व्यवस्था में वह संस्था, जैसे एक संपदा व्यवस्था थी, संपदा व्यवस्था में कोई एक संस्था थी जहां किसी दास को यानी किसी नौकर को उसके स्वामी द्वारा, ठीक है, यानी उसके मालिक के द्वारा कोई धनराशि, कुछ पैसे या फिर संपत्ति दी जाती थी तो उसे पेकोलियम कहा जाता था, ठीक है। ये ऑप्शन आपका राइट है। चले आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से देखें, थोड़ा समय लगेगा लेकिन बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़ते चलेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, ठीक है। चले, और ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप इस क्लास को इस तरह से शेयर बटन बना होगा, इस पर क्लिक करके आगे ज़रूर शेयर करेंगे, ठीक है। और एक लाइक ज़रूर करेंगे ताकि यूट्यूब क्या करता है कि इस क्लास को आगे बाकी बच्चों के पास रिकमेंड करे क्लास को, ठीक है। चलें, दूसरा प्रश्न आपका पूछा गया है, उद्योगपतियों का एक समूह जो एक साथ बाजार पर एकाधिकार या पूर्ण नियंत्रण प्राप्त करता है कहलाता है, तो वह कार्टेल कहलाता है। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तीन आपका पूछा गया है, ध्यान से देखेंगे, संपत्ति प्रणाली में किसके अनुसार असमानता प्राथमिक रूप से आर्थिक नहीं बल्कि न्यायिक है? तो ये संपत्ति प्रणाली में ताबनी के अनुसार, ठीक है, जो असमानता है ये प्राथमिक रूप से नहीं बल्कि न्यायिक है, ठीक है। बी ऑप्शन आप लोग करेक्ट है, इसमें ध्यान रखेंगे। चलिए, इसमें चौथा प्रश्न आपका क्या पूछा गया है, किसने भारत को उत्पादन के एशियाई मोड के तहत वर्गीकृत किया है? तो ये आपके कार्ल मार्क्स हैं, डी ऑप्शन आपका करेक्ट है। पांचवा प्रश्न इसमें आपका क्या पूछा गया है, ये स्टेटमेंट दिया गया था किसके द्वारा, देखिए किसने कहा, ये स्टेटमेंट है आपका, ठीक है, कि जितना ऊंचा वर्ग होता है उतना ही कम दिखावा होता है, क्योंकि ढोंग करने के लिए कम होता है। यही मुख्य कारण है कि हमारे शिष्टाचार अन्य व्यक्तियों की तुलना में बेहतर हैं। तो ये स्टेटमेंट जो है पहलामी का है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ये ऑप्शन आपका राइट है। देखिए यहाँ पर जो आपकी टाइपिंग हुई है इनका नाम थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, ध्यान रखेंगे, लेकिन नाम यही है, करेक्ट है, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप लोग। इसमें छठा प्रश्न आपका पूछा गया है, किसने कहा संपत्ति चोरी है? तो ये आपके प्राउड होन ने कहा था कि जो संपत्ति है यह चोरी है, ये ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है। चलें, सातवां प्रश्न आपका क्या पूछा गया था, जिन्होंने समाजवाद के एक रूप की वकालत की, इसमें से कौन से ऐसे प्रोफेसर हैं जिन्होंने समाजवाद के एक रूप की वकालत की है? तो जो आपके इमाइल दुर्खीम है, इन्होंने समाजवाद के एक रूप की वकालत की है, डी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर आठ आपका पूछा गया है, उपयोगितावाद किसके नाम से जुड़ा एक सैद्धांतिक दृष्टिकोण है? तो जो आपके जे बेंटहेम है, ठीक है, इनके अनुसार उपयोगिता, ठीक है, एक सैद्धांतिक दृष्टिकोण है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर नौ आपको क्या पूछा गया है, जाति की उत्पत्ति के धार्मिक सिद्धांत की वकालत किसने की? सेनाटो ने की है। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर दस है आपका, जाति के व्यवसायिक सिद्धांत की अवधारणा किसने दी? नेसफील्ड ने दी है। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर ग्यारह आप लोगों का पूछा गया है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है? श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक जो हैं वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बारह आपका क्या पूछा गया है, आधुनिक सभ्य समाज कार्यकुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? तो यह श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है। ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तेरह क्या पूछा गया है, जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का कौन सा कारण है? जाति प्रथा में भारत में बेरोजगारी का कारण जो है प्रत्यक्ष है या फिर प्रमुख है? तो ये प्रमुख है। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौदह आपका पूछा गया है, लैंगिक संवेदनशीलता के विपरीत है। लैंगिक विश्लेषण, लैंगिक अंधता, लैंगिक असमानता या फिर लैंगिक समानता। कौन लैंगिक संवेदनशीलता के विपरीत है? बताने का प्रयास करेंगे। बिल्कुल लैंगिक समानता जो है लैंगिक संवेदनशीलता के विपरीत है। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका पंद्रह क्या पूछा गया है, बहुत ही ध्यान से देखेंगे। स्कूल शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? स्कूल शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा से हुई है। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सोलह आपका क्या पूछा गया है, डेमोक्रेसी शब्द किस भाषा से संबंधित है? डेमोक्रेसी शब्द, तो डेमोक्रेसी शब्द ग्रीक भाषा से संबंधित है। ए ऑप्शन आपका राइट है। सर जी डेमोक्रेसी आपका पूछता है एग्जाम में, कैसे क्या करेंगे? देखिए डेमोक्रेसी के बारे में आपके कई सारे प्रश्न एग्जाम में बनते हैं, जैसे ध्यान दीजिएगा डेमोक्रेसी शब्द जो है ग्रीक भाषा से लिया गया है। ठीक है सर, इतना समझ में आ गया कि डेमोक्रेसी शब्द ग्रीक भाषा से लिया गया है, लेकिन डेमोक्रेसी शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों डेमोस और क्रेटोस से मिलकर बना है। ठीक है, इतना ध्यान रखेंगे। आगे देखिए, डेमोस का अर्थ क्या होता है? लोग, और क्रेटोस का अर्थ होता है शक्ति या फिर शासन। ठीक है, इसलिए डेमोक्रेसी का अर्थ क्या हो गया? लोगों की शक्ति। ठीक है, चलें PDF जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा आप लोग। ठीक है, बिल्कुल फ्री में है, एक भी पैसा आपको देना नहीं है, सारे PDF फ्री में है, अवेलेबल है। ठीक है, Telegram Group में है, वीडियो के ठीक नीचे आपको PDF मिलता है, तो वहाँ से डाउनलोड करके आप लोग रिवीजन भी करते रहिएगा और ये सारे नोट्स आपको फ्री में मिलेंगे। ठीक है, चलें अस्पृश्यता का उन्मूलन किस अनुच्छेद में, किस अनुच्छेद से संबंधित है? अस्पृश्यता का उन्मूलन यानी छुआछूत का जो उन्मूलन है वह किस अनुच्छेद में है? तो ये अनुच्छेद सत्रह में संबंधित है, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर अट्ठारह आपका क्या पूछा गया है? भारतीय संविधान में मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? भारतीय संविधान में हमारे कुल सात मौलिक अधिकार थे, ठीक है, लेकिन संपत्ति के जो अधिकार है उसको हटा दिया गया है, ठीक है, उसे कानूनी रूप का अधिकार दिया गया है प्रेजेंट टाइम में। लेकिन भारतीय संविधान में प्रेजेंट टाइम में कुल मूल अधिकारों की संख्या छः है, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। सर जी भारतीय संविधान में मूल अधिकार हमारे छः हैं, तो वो छः अधिकार कौन-कौन से हैं ये भी आप लोग जान लीजिए, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, हर साल आपके एग्जाम में पूछा जाता है। जो education है, ठीक है, education में जो भारतीय संविधान आपको पढ़ाया जाता है, इससे लगभग लगभग आपके पंद्रह परसेंट क्वेश्चन जो होते हैं इसी चैप्टर से पूछे जाते हैं, ठीक है, तो इसको काफ़ी गहराई से पढ़ेंगे आप सभी लोग। देखिए भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की संख्या छः है। पहला है समानता का अधिकार, तो जो समानता का अधिकार है वो अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह के बीच में है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे, आपके एग्जाम में पूछा जाता है समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में है, तो अनु-, अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह के बीच में है, ये बात ध्यान रखेंगे। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, यह अनुच्छेद उन्नीस से बाईस के बीच में है। तीसरा है शोषण के खिलाफ अधिकार, ठीक है, यह अनुच्छेद तेईस से चौबीस के बीच में है। और धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है जो वो अनुच्छेद पच्चीस से लेकर के अट्ठाईस के बीच में है, ठीक है। पांचवा है आपका शिक्षा और संस्कृति का अधिकार, यह अनुच्छेद उनतीस से तीस के बीच में है। छठा है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो अनुच्छेद बत्तीस में दिया गया। आपके एग्जाम में पूछता है संवैधानिक अधि-, उपचारों का अधिकार किस अनुच्छेद में दिया गया है, अनुच्छेद बत्तीस में दिया गया है, ठीक है। चलें अब यहाँ भी आप लोग ध्यान रखेंगे, जैसे मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे जिनमें से संपत्ति के अधिकार भी शामिल थे, ठीक है, लेकिन साल उन्नीस सौ अठहत्तर में हुए चौवालीसवें संशोधन के जरिए संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि संपत्ति के अधिकार को किस संविधान संशोधन के जरिए हटाया गया था, तो चौवालीसवें संविधान संशोधन के जरिए संपत्ति के अधिकार को समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। और इसकी जगह क-, क्या आया था आपका, कानूनी अधिकार तीन सौ ए, ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर उन्नीस आपका क्या पूछा गया है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किस अनुच्छेद से संबंधित है। देखिए इसी तरह से प्रश्न पूछा जाएगा, मैंने बोला था ना। देखिए अनुच्छेद बत्तीस से संवैधानिक उपचारों का अधिकार संबंधित है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर बीस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद का संबंध बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा से है, तो यह अनुच्छेद पैंतालीस है, ए ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर आपका इक्कीस क्या पूछा गया है? प्रशासन को नीति के रूप में किसने लिया? प्रशासन को नीति के रूप में किसने लिया था? तो प्रोफेसर प्रोसे ने, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बाईस आपका पूछा गया है, द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन नामक पुस्तक का प्रकाशन कब हुआ? 1887 जून में हुआ था, ठीक है, कब हुआ था? जून जून अठारह सौ सत्तासी में स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन नामक पुस्तक को प्रकाशन किया गया था, ठीक है। अब ये प्रकाशन किसके द्वारा किया गया था ये भी पूछता है, तो ध्यान रखेंगे आप लोग। द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन का प्रकाशन किसने कराया था? थॉमस वुडरो विल्सन ने। सी ऑप्शन आपका राइट है। अब यहाँ की पॉइंट दिए जा रहे हैं, बहुत ही ध्यान से देखिएगा, यहाँ से कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे। जैसे द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन लेख को अमेरिकी राजनीतिज्ञ, शिक्षाविद और विश्वविद्यालय प्रकाशक थॉमस वुडरो विल्सन ने लिखा था। यह लेख जून अठारह सौ सत्तासी में पॉलिटिकल साइंस क्वार्टरली के खंड दो अंक दो में प्रकाशित हुआ था। प्रश्न नंबर चौबीस आपका क्या पूछा गया है? शिक्षा प्रशासन में शिक्षण तथा सीखने की प्रक्रिया से संबंधित लक्ष्यों एवं नीतियों के विकास को प्रोत्साहित करने वाली सुविधाएं निहित हैं, यह कथन किसका है? यह कथन है कैंपबेल का, ठीक है, ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पच्चीस क्या है? शिक्षा प्रशासन के कौन से आधार हैं? शिक्षा प्रशासन के कौन से आधार हैं? शैक्षिक उद्देश्य, मनोवैज्ञानिक तथा सामाजिक आधार। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर छब्बीस आपका क्या पूछा गया है? बी सीयर्स के अनुसार शिक्षा की प्रशासनिक क्रिया की क्रियाएं हैं, यानी जो बी सीयर्स महोदय हैं इनके अनुसार जो शिक्षा है, शिक्षा का जो प्रशासनिक क्रिया है उसकी क्रियाएं कितनी हैं? तो इसकी कुल पांच क्रियाएं हैं, ठीक है। तो सर जी बी सीयर्स के अनुसार शिक्षा की जो प्रशासनिक क्रिया पांच ठो है वो कौन कौन सा है? बिल्कुल ध्यान देंगे आप लोग। देखिए बी सीयर्स के मुताबिक शिक्षा की प्रशासनिक क्रियाओं में ये काम शामिल हैं, यानी पांच काम इनके कौन कौन से हैं? कार्मिक प्रबंधन, सॉरी का, हाँ ठीक है, कार्मिक प्रबंधन, बजट आवंटन, नीति निर्माण, संसाधन आवंटन और पाठ्यक्रम कार्यान्वयन, ठीक है। चलें सत्ताईस नंबर प्रश्न है, शिक्षा के प्रशासनिक क्रियाओं में सम्मिलित किया जाता है, क्या सम्मिलित किया जाता है? नियोजन व संगठन, निर्देशन, समन्वय एवं नियंत्रण, निर्णयन, रिपोर्टिंग व मूल्यांकन, ये सभी क्या है? शिक्षा के प्रशासनिक क्रियाओं में इन सभी को सम्मिलित किया जाता है, ठीक है। डी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर अट्ठाईस आपका पूछा गया, पुनरीक्षण समिति की स्थापना किसकी अध्यक्षता में हुई? तो डॉक्टर ईश्वर भाई पटेल की अध्यक्षता में पुनरीक्षण समिति की स्थापना हुई थी। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनतीस आपका क्या पूछा गया, अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो यह अनुच्छेद इक्यावन से संबंधित है। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तीस क्या पूछा गया है, किस मूल अधिकार को अंबेडकर द्वारा संविधान का हृदय और आत्मा कहा गया है? ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, यह हर साल लगभग पूछा जाता है। तो अनुच्छेद बत्तीस को, ठीक है, संविधान का हृदय और आत्मा कहा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका इकतीस क्या पूछा गया है, देखें, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख किया गया है? तो कुल बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है भारत की आठवीं अनुसूची में। सी ऑप्शन आपका राइट है। अब यहाँ की पॉइंट देखिएगा, यहाँ से कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे, ठीक है। बहुत ही फेमस फेमस क्वेश्चन है और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आपको देखने को मिलता है ये सारे क्वेश्चंस, ठीक है। जैसे भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है। वो बाईस भाषाएं कौन-कौन सी हैं? असमिया, बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। ठीक है सर जी, ये बाईस भाषाएं हो गए। और इस बाईस भाषाओं में साथियों ध्यान रखेंगे इनको कब कब संविधान में अपनाया गया था, यह भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देखें, पहले संविधान की आठवीं अनुसूची में केवल चौदह भाषाओं का उल्लेख था, ठीक है। इसके बाद में कुछ और भाषाओं को जोड़ा गया, जैसे सिंधी भाषा को इक्कीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ के तहत जोड़ा गया था, ठीक है। आपके एग्जाम में पूछा जाता है सिंधी भाषा को संविधान की, अ, सिंधी जो भाषा है इसको संविधान के किस संशोधन के जरिए अपनाया गया था? इक्कीसवें संविधान संशोधन के जरिए अपनाया गया था। पूछता है सिंधी भाषा को कब अपनाया गया था इक्कीसवें संविधान संशोधन के जरिए, तो नाइनटीन सिक्सटी सेवन, उन्नीस सौ सड़सठ के जरिए जोड़ा गया था, ठीक है। देखें, पूछता है कोंकणी, मणिपुरी या फिर नेपाली को इकहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत जोड़ा गया था, ठीक है। पूछता है आपके एग्जाम में कोंकणी या फिर मणिपुरी पूछेगा या फिर नेपाली पूछेगा, इन तीनों में से कोई एक देता है, जैसे सिंधी भाषा है, ठीक है। पूछेगा कि कोंकणी को संविधान के किस अनुच्छेद के जरिए जोड़ा गया, जो कोंकणी भाषा है या संविधान के किस संशोधन के जरिए जोड़ा गया था, तो इकहत्तरवें संविधान संशोधन के जरिए जोड़ा गया था, ठीक है। उसी तरह से मणिपुरी और नेपाली को भी आप लोग ध्यान रखेंगे नाइनटीन नाइन्टी टू के तहत, ठीक है। चलें, अब आगे ध्यान रखेंगे, डोगरी, बोडो, मैथिली और संथाली को बाव-, बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के तहत जोड़ा गया था, ठीक है। आपके एग्जाम में पूछेगा डोगरी भाषा को किस संविधान संशोधन के जरिए जोड़ा गया था, बावनवें संविधान संशोधन के जरिए, ठीक है, बा-, बानवें, ठीक है, 92 के जरिए। या कब जोड़ा गया था, 2003, ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर 32 आपका, संधारित विकास की आवश्यकता है। संधारित विकास की जो आवश्यकता है यह भाव पीढ़ी के लिए और वर्तमान पीढ़ी के लिए दोनों जरूरी है। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 33 है, भारतीय संविधान की आत्मा कहलाता है मूल अधिकार, समानता का अधिकार, अभिव्यक्ति का अधिकार या फिर संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो जो बच्चे बहुत ही ध्यान पूर्वक पढ़े होंगे उनको पता होगा कि भारतीय संविधान की आत्मा संविधान, अ, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को कहा जाता है, यानी अनुच्छेद 32 को, ठीक है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा है स-, भारतीय संविधान की आत्मा इसे, ठीक है, अनुच्छेद 32 को ध्यान रखेंगे, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। प्रश्न नंबर 34 आपका पूछा गया, प्रगतिशील समाज में समाजीकरण की प्रक्रिया होती है, तो यह हमेशा तीव्र होती है यानी तेज होती है। ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 35 आपका पूछा गया है, विद्यालय को सामान्यतः समझा जाता है, विद्यालय को सामाजिक प्रणाली की उप प्रणाली माना जाता है। ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 36 आपका पूछा गया है, 20वीं शताब्दी के आरंभिक काल में भारत की कुल कितने प्रतिशत जनसंख्या शहरों में रहती थी? तो कुल 11% जनसंख्या शहरों में रहती थी। 36 का सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 37 पूछा गया है, 21वीं शताब्दी में भारत की कुल कितनी प्रतिशत जनसंख्या शहरों में रहती है? तो वर्तमान में, ठीक है, तो इकतीस दशमलव एक छः परसेंट जो, अ, भारत की कुल जनसंख्या है शहरों में निवास करती है। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका 38 पूछा गया है, गांव में रहने वाले अधिक से अधिक लोग खेती की जगह क्या क्या करने लग गए हैं? तो परिवहन सेवा, व्यवसाय, शिल्प निर्माण, ठीक है, ये सभी। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 39 आपका पूछा गया है, भारतीय समाज का स्वरूप कैसा होता जा रहा है, ग्रामीण या फिर नगरीय? बताइए। बहुत ही आसान है जवाब, आप सभी लोग जानते होंगे जो भारतीय समाज का स्वरूप है यह नगरीय होता जा रहा है, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। बड़े-बड़े जो गांव हैं, ठीक है, वो आपके नगर में चेंज होते जा रहे हैं, डेवलप हो रहा है क्योंकि जनसंख्या आपकी बढ़ती जा रही है। प्रश्न नंबर 40 क्या है, निम्न में से साक्षरता की विशेषता है। साक्षरता की विशेषता होती है कि जो साक्षरता है ये स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता लाती है, ठीक है, समुदाय के सदस्यों की संस्कृति को भी बढ़ाती है, आर्थिक कल्याण के कार्य में सद्भागिता को भी बढ़ाती है, ठीक है, डी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर आपका इकतालीस पूछा गया है, देश में पुरुष साक्षरता कितने प्रतिशत है? बयासी दशमलव एक चार प्रतिशत, ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बयालीस आपका क्या पूछा गया है, राज्य में पुरुष साक्षरता उन्यासी पॉइंट जीरो दो प्रतिशत है तो महिला साक्षरता कितने प्रतिशत होगी? प्रतिशत है तो पाँच बावन दशमलव एक जीरो प्रतिशत, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तिरालीस आपका पूछा गया, कौन सी जन कौन सी जाति की महिलाएं साक्षरता में अधिक पिछड़ी हुई हैं? तो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, ये दोनों महिलाएं, ठीक है, साक्षरता यानी पढ़ाई लिखाई में पिछड़ी हुई हैं, ठीक है। डी ऑप्शन आपका राइट है, ए और बी दोनों। प्रश्न नंबर चौवालीस पूछा गया, औसत वृद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्धि कितने के बीच होगी? औसत बुद्धि वाले जो बालक होते हैं इनकी बुद्धि लब्धि जो होती है ये नब्बे से सौ के बीच में होती है। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पैंतालीस पूछा गया, कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? बताइए, समानता, मित्रता, प्रत्यागमन या फिर अभिप्रेरणा। कौन है जो वंशानुक्रम का नियम नहीं है? बिल्कुल अभिप्रेरणा नहीं होता है, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर छियालीस क्या है, तनाव को कम करने के अप्रत्यक्ष ढंग कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? रक्षात्मक यांत्रिकता कहलाते हैं। बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर सैंतालीस आपका पूछा गया है, बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु है अच्छा शिक्षक, बालक, शिक्षण प्रक्रिया या फिर विद्यालय। कौन है जो बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु है? तो यह बालक ही होते हैं, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका अड़तालीस क्या पूछा गया है, शिक्षक व्यवहार सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? शिक्षक व्यवहार सिद्धांत, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे, बहुत ही अच्छा है, ये बहुत ही फेमस है। शिक्षक व्यवहार सिद्धांत का प्रतिपादन इसको किसने किया था बताइए सभी लोग। बिल्कुल डीजी रायन ने। सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर उनचास क्या है, शिक्षा का उद्देश्य है। शिक्षा का उद्देश्य क्या है? व्यक्तित्व के विकास के प्रति यानी पर्सनालिटी के विकास के प्रति, परिवार के प्रति और समाज के प्रति भी, ठीक है, डी ऑप्शन आपका राइट है, उपरोक्त सभी। प्रश्न नंबर पचास है आपका, शिक्षा आयोग द्वारा प्रदत्त प्रतिवेदन में मानव से क्या-क्या अपेक्षाएं की गईं? तो मानव से उदार एवं व्यापक दृष्टिकोण, अनुशासन यानी डिसिप्लिन और राष्ट्र प्रेम, ये सभी शिक्षा आयोग द्वारा प्र-, प्रदत्त प्रतिवेदन में ये सभी मनुष्यों से, ठीक है, अपेक्षाएं की गई थी। तो डी ऑप्शन आपका राइट है, उपरोक्त सभी।
प्रश्न नंबर इक्यावन क्या है आपका? शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य हैं। शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है? शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सर्वांगीण विकास या सांवेगिक विकास। सर्वांगीण विकास माने यानी सभी चीज़ों का विकास, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 52 क्या है? बावन नंबर, आधुनिक समाज में कोई व्यक्ति औपचारिक शिक्षा प्राप्त करने में अपने प्रारंभिक वर्षों का एक बड़ा हिस्सा व्यतीत करता है, तो विद्यालय में व्यतीत करता है, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तिरपन क्या पूछा गया है? निम्न में से कौन सा सामाजिक व्यवस्था का एक अंग नहीं है? मूल्य, तकनीकी, सामूहिकता या फिर भूमिकाएँ। टेक्नोलॉजी सामाजिक व्यवस्था का एक अंग नहीं है टेक्नोलॉजी, तकनीकी यानी बी ऑप्शन आपका राइट है। मूल्य, सामूहिकता और भूमिकाएँ ये सामाजिक व्यवस्था के अंग हैं, ठीक है, चलें ये भी ध्यान रखेंगे आप लोग। प्रश्न नंबर आपका चौवन है, जाति प्रथा उत्पन्न करती है मुक्त समाज, मृत समाज, संकुचित समाज या परिवर्तनशील समाज। बताइए जाति प्रथा क्या उत्पन्न करती है? जाति प्रथा संकुचित समाज को उत्पन्न करती है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पचपन क्या पूछा गया है? निम्नलिखित में से कौन सामाजिक परिवर्तन में बाधक है? तो देखिए जो रूढ़िवादिता है ये आपके सामाजिक परिवर्तन में बाधक है, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर छप्पन क्या है? किस उद्देश्य के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को कुछ सीमा तक सामाजिक आदर्शों के अनुसार कार्य करना चाहिए? तो सामाजिक, समान सामाजिक उद्देश्य, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर संतावन क्या पूछा गया है? निम्न में से कौन, आ, कौन सा आधुनिकीकरण का लक्षण नहीं है? तो देखिए जो इसमें गतिशीलता है, सहभागिता है और सहानुभूति है, ये तीनों आधुनिकीकरण के लक्षण हैं, लेकिन धार्मिक विश्वास आधुनिकीकरण का ये, ठीक है, मॉडर्नाइजेशन का लक्षण नहीं है। डी ऑप्शन आपका राइट है। आधुनिकीकरण को इंग्लिश में मॉडर्नाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। चलें प्रश्न नंबर अंठावन आपका समुदाय आता है, तो जो समुदाय है यह अनौपचारिक अभिकरण है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनसठ क्या पूछा गया है? सामाजिक परिवर्तन सामाजिक विकास है, यह कथन किसका है? तो ये जो स्टेटमेंट है हर्बर्ट स्पेंसर का है। हर्बर्ट स्पेंसर ने कहा था सामाजिक परिवर्तन समा, सामाजिक परिवर्तन सामाजिक विकास है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर साठ क्या पूछा गया है आपका, नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? भाग तीन में, भाग चार में, भाग पाँच में या भाग छः में? किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो बाबू ध्यान रखेंगे भाग चार में आपके नीति निर्देशक तत्वों के, ठीक है, नीति निर्देशक तत्व जो है भाग चार में आपके उल्लेख किए गए हैं। बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। अब यहाँ आप लोग ध्यान रखिएगा, कुछ यहाँ से आपके बनेंगे एग्जाम में प्रश्न। भारतीय संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों यानी डीपीएसपी का उल्लेख है। आपके एग्जाम में पूछता है नीति निर्देशक तत्व किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के बीच में है। ठीक है, उम्मीद है साथियों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, क्लास अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इस क्लास को आगे जरूर शेयर करिएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है और आपसे रिक्वेस्ट भी है। ठीक है, एक लाइक जरूर करेंगे, सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आप फोर्थ सेमेस्टर, फिफ्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर में भी मेरे साथ जुड़े रहें। जल्दी मिलते हैं आपके मॉडल पेपर टू में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।